और अब वो शुभ बेला जब देश विकास के शिखर पर पहुंचने की सीढ़ी का एक सोपान और तय करने जा रहा है। माननीय प्रधानमंत्री जी से हमारी विनम्र अनुनय है कि कृपया 4.5 NTPA modernised and expanded Rourkela steel plant का शुभारंभ अपने कर कमलों द्वारा टेबल पर स्थित बटन दबाकर करें। माननीय, इसे राष्ट्र को समर्पित करें। 4.5 MTPA modernised and expanded Rourkela steel plant. ये मॉडर्नाइजेशन और एक्सपेंशन हॉट मेटल कैपेसिटी को दुगना कर देगा, यानी ये कैपेसिटी पहले 2 मिलियन टन पर एनम थी, अब 4.5 MTPA हो जाएगी। जी हाँ, और ये राष्ट्र को समर्पित 4.5 MTPA Rourkela steel plant. Quality में ज़्यादा निखार, ऊर्जा खपत में कमी, पर्यावरण पर भी विपरीत असर नहीं पड़ेगा। बहुत बहुत धन्यवाद माननीय। स्टील अथॉरिटी, स्टील इंडस्ट्री अर्थव्यवस्था के विकास की बैकबोन है। स्टील इंडस्ट्री की सेवाओं को सराहने और उनके द्वारा स्थापित उच्च मानदंडों को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से देश के बेस्ट परफॉर्मिंग स्टील प्लांट को प्राइम मिनिस्टर्स ट्रॉफी से सम्मानित किया जाता है। हम माननीय प्रधानमंत्री जी से सादर अनुरोध करते हैं कि 2010-11, 2011-12 और 2012-13 के लिए ये ट्रॉफी प्रदान करें। 2010-11 के लिए ये ट्रॉफी दी जा रही है टाटा स्टील लिमिटेड को, इसके जमशेदपुर स्थित स्टील प्लांट के लिए। जमशेदपुर स्टील प्लांट ने 1 मिलियन टन की कैपेसिटी से अब 10 मिलियन टन की कैपेसिटी हासिल की है। Shri TV Narendran managing director इस ट्रॉफी को ग्रहण कर रहे हैं। उनके साथ हैं Shri Ravi Prasad, president Tata workers union. 2011-12 के लिए बेस्ट इंटीग्रेटेड प्लांट के तौर पर Bhilai steel plant steel authority of India limited को ये ट्रॉफी हासिल हुई। इसे भारतीय रेलवेज को उच्च गुणवत्ता वाली रेल सप्लाई करने का सौभाग्य प्राप्त है। अभी तक इसने 4 लाख किलोमीटर की रेल भारतीय रेलवे को प्रदान की है। Shri C S Verma chairman SAIL और Shri S Chandrasekaran CEO Bhilai steel plant इस ट्रॉफी को ग्रहण कर रहे हैं। बेस्ट इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट 2012-13 के लिए ये पुरस्कार मिलता है जेएसडब्ल्यू स्टील विजयनगर को। जेएसडब्ल्यू उच्च गुणवत्ता वाले स्टील प्रोडक्ट्स उत्पादित करता है और इसकी कैपेसिटी अब 10 मिलियन टन हो चुकी है। श्री सज्जन जिंदल सीएमडी और Shri Jayant Acharya director commercial and marketing JSW Vijayanagar इस ट्रॉफी को हासिल कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद माननीय।
भारत के सपनों, आशाओं, आकांक्षाओं और अभिलाषाओं को एक नई उड़ान, एक नया आसमान देने वाले माननीय प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi के कदम आधुनिक भारत के मंदिर Rourkela स्टील प्लांट में पड़े तो मानो ये धरती प्रफुल्लित हो उठी हो। अब देश इस्पात जैसे मजबूत संकल्प के साथ विकास की राह पर चल पड़ा है, क्योंकि विकास रथ की बागडोर माननीय प्रधानमंत्री जी के अद्भुत नेतृत्व में है। इंडस्ट्रियल कोणार्क से कहे जाने वाले इस प्लांट से आपकी ओजपूर्ण वाणी में माननीय हम सबको अपना आशीर्वाद दीजिए।
जय जगन्नाथ। मंच पर विराजमान Odisha के राज्यपाल श्रीमान जमीर जी, राज्य के मुख्यमंत्री मेरे मित्र श्रीमान नवीन पटनायक जी, केंद्रीय मंत्रिमंडल के मेरे साथी श्रीमान नरेंद्र सिंह जी तोमर, केंद्र में मंत्रिपरिषद के मेरे साथी, इसी धरती के संतान श्रीमान जुएल ओरांव जी, केंद्र में मंत्रिपरिषद के मेरे साथी, यहां के जुझारू नेता श्रीमान धर्मेंद्र प्रधान जी, केंद्र में मंत्रिपरिषद के मेरे साथी श्री विष्णुदेव साय जी, राज्य सरकार के मंत्री श्री प्रफुल्ल कुमार जी, सांसद श्रीमान दिलीप जी, स्थानीय विधायक मेरे मित्र श्रीमान दिलीप रे, स्थानीय विधायक श्रीमान सुब्रत जी, भारत सरकार के इस्पात सचिव श्री राकेश सिंह, सैल के अध्यक्ष श्री एस वर्मा, मंचस्थ विराजमान सभी वरिष्ठ महानुभाव, वंदे उत्कल जननी। Odisha र प्रिय भाई भଉଣୀ ମାନଙ୍କୁ मोर नमस्कार। आजी पवित्र उत्कल दिवस, Odisha र प्रतिष्ठा दिवस। समस्त Odisha वासी को ये अवसर रे मोर अभिनंदन। आज ये मेरा सौभाग्य है कि उत्कल दिवस के पावन अवसर पर मुझे जगन्नाथ जी की धरती पर आने का सौभाग्य मिला है। इस Odisha को बनाने के लिए अनेक लोगों ने अपना जीवन खपा दिया, साधना की, और आज उत्कल दिवस पर मैं विशेष रूप से उत्कल मणि पंडित गोपबंधु दास को प्रणाम करता हूं। उत्कल के गौरव मधुसूदन दास को नमन करता हूं। वीर सुरेंद्र साई को प्रणाम करता हूं और महाराज कृष्णचंद्र गजपति जी को मैं उनका पुण्य स्मरण करता हूं। ये बिरसा मुंडा की भी क्रांति ज्योत से प्रज्वलित धरती है। मैं बिरसा मुंडा को भी प्रणाम करता हूं। और आधुनिक Odisha बनाने के लिए बीजू बाबू को हर Odisha वासी हमेशा याद करता है।
मैं इन सभी महानुभावों को और Odisha की जनता को हृदय से अभिनंदन करता हूं, उनको प्रणाम करता हूं। और मैं आज के Odisha दिवस पर Odisha वासियों को हृदय से बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं, अभिनंदन करता हूं। और Odisha विकास की नई ऊंचाइयों को पार करे, Odisha के नौजवानों का भविष्य ओजस्वी हो, तेजस्वी हो, सामर्थ्यवान हो, राष्ट्र के कल्याण में Odisha की नई पीढ़ी अपना अमूल्य योगदान देने के लिए उसको अवसर मिले। Odisha का किसान हो, Odisha का मजदूर हो, Odisha का मेरा मछुआरा भाई हो या Odisha का मेरा आदिवासी हो, ये वो धरती है जिसके लिए पूरा हिंदुस्तान गर्व करता है, अभिमान करता है। यहां का सूर्य मंदिर आज भी हिंदुस्तान को प्रकाश दे रहा है, एक नई आशा का संचार करता है। ऐसी इस पवित्र भूमि को मैं आज नमन करता हूं। मैं पिछले वर्ष अप्रैल महीने के पहले सप्ताह Rourkela की धरती पर आया था, शायद 4 अप्रैल को आया था, और आज एक साल के भीतर भीतर दोबारा मैं आपके बीच आया हूं। मैं पिछले वर्ष आया था, तब आपके सपनों को समझना चाहता था, आपकी आशा आकांक्षाओं को समझना चाहता था। आज जब मैं आया हूं तो मेरा एक साल का हिसाब देने के लिए आया। और लोकतंत्र में ये हमारा दायित्व बनता है कि हम जनता जनार्दन को हमारे काम का हिसाब दें, पल पल का हिसाब दें, पाई पाई का हिसाब दें।
भाइयों बहनों, ये Rourkela एक प्रकार से लघु भारत है। हिंदुस्तान का कोई कोना नहीं है जो Rourkela में बसता नहीं है। Rourkela में कुछ भी होता है, हिंदुस्तान पूरे कोने में उसका तुरंत वाइब्रेशन पहुंच जाता है। और भारत के भी किसी भी कोने में कुछ भी क्यों न हो, पल दो पल में Rourkela में पता चल जाता है कि हिंदुस्तान के उस कोने में ये हुआ है। इतना जीवंत नाता संपूर्ण भारत के साथ इस धरती का नाता है, यहां के लोगों का नाता है। एक प्रकार से Rourkela को बनाने में, भारत को इस्पात की ताकत देने में ये लघु भारत का, ये Rourkela का बहुत बड़ा योगदान है। भारत को एक करने का काम लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था और आजादी के बाद किसी शहर ने भारत को इस्पात की ताकत दी है तो वो शहर का नाम है Rourkela. वज्र सा सामर्थ्य दिया है और जहां से वज्र सा सामर्थ्य मिलता है वो राष्ट्र कभी भी पीछे नहीं हटता है, विकास की नई ऊंचाइयों को पार करता जाता है। यहां पर डॉक्टर राजेंद्र बाबू ने कई वर्षों पहले इस्पात के कारखाने की नींव डाली थी। यहां का जो मजदूर होगा वो भी ये सोचता होगा कि मैं खनिज में से, आयरन ओर में से मिट्टी जैसा जो लग रहा है उसको प्रोसेस करके मैं स्टील तैयार करता हूं, मजबूत स्टील तैयार करता हूं, अच्छा स्टील तैयार करता हूं। लेकिन Rourkela के मेरे भाइयों बहनों, आप सिर्फ प्लेट नहीं बनाते हैं, आप सिर्फ इतनी चौड़ाई, इतनी मोटाई इसकी सिर्फ प्लेट का निर्माण नहीं करते हैं। आप जो पसीना बना बहाते हैं, आप जो मेहनत करते हैं, उस भयंकर गर्मी के बीच खड़े रह करके आप अपने शरीर को भी तपा देते हैं। सिर्फ स्टील की प्लेट पैदा नहीं करते हैं, आप भारत की सैन्य शक्ति में, भारत की सुरक्षा शक्ति में एक अमोघ ताकत पैदा करते हैं, एक वज्र की ताकत पैदा करते हैं। आज भारत सामुद्रिक सुरक्षा में इंडिजीनियस बनने का सपना लेकर के चल रहा है। हमारे युद्धपोत हमारे देश में कैसे बने, इस पर आज भारत का ध्यान है। लेकिन ये युद्धपोत इसलिए बनना संभव हुआ है क्योंकि Rourkela में कोई मजदूर भारत की सुरक्षा के लिए गर्मी के बीच खड़े रह करके अपने आप को तपा रहा है, तब जाकर के भारत की सुरक्षा होती है, तब जाकर के युद्धपोत बनते हैं, तब जाकर से यहां बनाया पकाया स्टील भारत के सुरक्षा के लिए काम आता है। दुश्मनों के कितनी ही ताकत क्यों ना हो, उन ताकत के खिलाफ लोहा लेने का सामर्थ्य हमारे सेना के जवानों में तब आता है जब वो मजबूत टैंक के अंदर खड़ा है और दुश्मन के वार भी झेलता है और दुश्मन पे वार भी करता है। वो टैंक भारत में तब निर्माण होती है जब Rourkela में मजबूत स्टील तैयार होता है। और इसलिए मेरे प्यारे भाइयों बहनों, दूर हिमालय की गोद में देश के सेना का जवान किसी टैंक पर खड़े रह करके मां भारती की रक्षा करता है तो उसके अंदर आपके भी पुरुषार्थ की महक होती है, तब जाकर के राष्ट्र की रक्षा होती है। और उस अर्थ में ये स्टील उत्पादन का काम राष्ट्र की रक्षा के साथ भी जुड़ा हुआ है। ये स्टील उत्पादन का काम न सिर्फ Odisha के आर्थिक जीवन को, लेकिन पूरे देश के आर्थिक जीवन में एक नई ताकत देता है। इस पिछड़े इलाके में ये उद्योग के कारण रोजगार की संभावनाएं बढ़ी हैं। यहां के गरीब से गरीब व्यक्ति के लिए रोजी रोटी का अवसर उपलब्ध हुआ है और आने वाले दिनों में उसके विकास के कारण और अधिक रोजगार की संभावनाएं होगी, विकास के और नए अवसर पैदा होने वाले हैं।
आज इस प्रोजेक्ट का एक्सपांशन हो रहा है और एक्सपांशन भी दो चार कदम नहीं, एक प्रकार से उसकी ताकत डबल से भी ज्यादा होने जा रही है। इस ताकत के कारण देश की इस्पात की क्षमता में बहुत बड़ी बढ़ोतरी होगी। देखते ही देखते हिंदुस्तान ने अमेरिका को पीछे छोड़ दिया है इस्पात के उत्पादन में, लेकिन अभी भी हम चाइना से काफी पीछे हैं। और जब मैं मेक इन इंडिया की बात करता हूं तो हमें किसी के भी पीछे रहना मंजूर नहीं है, हमें उसमें आगे बढ़ना है। देश पैंसठ प्रतिशत नौजवानों से भरा हुआ देश है। भारत मां की गोद में पैंसठ प्रतिशत पैंतीस साल की कम उम्र के नौजवान मां भारती की गोद में पल रहे हैं, खेल रहे हैं। कितनी बड़ी ताकत है हमारे पास। उनको अगर अवसर मिलेगा, उन्हें अगर रोजगार मिलेगा, उनका अगर सही स्किल डेवलपमेंट होगा, तो ये हमारे नौजवान पिछले साठ साल में हिंदुस्तान जहां पहुंचा है, दस साल में उससे तेज गति से आगे ले जाएंगे। ये मुझे मेरे नौजवानों पर पूरा भरोसा है। और इसलिए भाइयों बहनों, देश का औद्योगिक विकास हो, भारत के अंदर जो खनिज संपदा है, ये कच्चा माल विदेशों में भेज करके, ट्रेडिंग करके, पेट भर करके हमें गुजारा नहीं करना चाहिए। हमारी जो खनिज संपदा है, वो कच्चा माल दुनिया के बाजार में बेचने से पैसा तो मिल जाएगा, ट्रेडिंग करने से अपना परिवार भी चल जाएगा, पांच पचास लोगों का और पेट भी भर जाएगा, लेकिन भारत का भविष्य नहीं बनेगा। और इसलिए हमारी कोशिश है कि भारत के पास जो कच्चा माल है, भारत के पास जो खनिज संपदा है, खान खनिज में हमारा जो सामर्थ्य है, उसमें वैल्यू एडिशन होना चाहिए, उसका प्रोसेसिंग होना चाहिए, उसकी मूल्य वृद्धि होनी चाहिए और उस पर से उत्पादित चीजें हो वो विश्व के बाजार में उत्तम प्रकार की चीजों के रूप में जाएगी तो भारत की आर्थिक संपदा ताकत भी अनेक गुना बढ़ेगी। और इसलिए हमारी कोशिश है कि हमारे देश में जो कच्चा माल है उस कच्चे माल पर आधारित उद्योगों की जाल बिछाई जाए, नौजवानों को अवसर दिया जाए, बैंकों से धन उनके लिए उपलब्ध कराया जाए और देश में एक नई औद्योगिक क्रांति की दिशा में प्रयास हो। भाइयों बहनों, एक समय था भारत की ओर कोई देखने को तैयार नहीं था। पिछला एक दशक ऐसी मुसीबतों से गुजरा है कि जिसके कारण पूरे विश्व ने हमसे मुंह मोड़ लिया था। लेकिन आज भाइयों बहनों, मैं बड़े गर्व के साथ कहता हूं कि 10 महीने के भीतर भीतर निराशा के बादल छट गए, आशा का सूरज फिर से एक बार आसमान के मध्यान्ह पर पहुंचा है और पूरा विश्व का ध्यान आज हिंदुस्तान के अंदर पूंजी निवेश की ओर लगा है। रेल हो, रोड हो, गरीबों के लिए घर हो, उद्योग हो, कारखाने हो, दुनिया के लोगों का ध्यान आज हिंदुस्तान की तरफ गया है। और हम इस अवसर का फायदा उठाना चाहते हैं, हम विश्व को निमंत्रित करना चाहते हैं, आइए आप अपना नसीब आजमाइए। भारत की धरती उर्वरा है, यहां पर जो पूंजी लगाएगा दुनिया में कहीं उसको जितना रिटर्न मिलता है उससे ज्यादा रिटर्न देने की ताकत इस धरती के अंदर है। और इसलिए मैं विश्व को निमंत्रित करता हूं और उस इलाके में करना चाहता हूं। मैं देवबंद से कह रहा हूं कि भारत का विकास सिर्फ हिंदुस्तान के पश्चिमी छोर पर होने से भारत का संपूर्ण विकास नहीं हो सकता है। महाराष्ट्र आगे बढ़े, गुजरात आगे बढ़े, गोवा आगे बढ़े, राजस्थान आगे बढ़े, हरियाणा आगे बढ़े, पंजाब आगे बढ़े, इससे काम नहीं चलेगा। वो बढ़ते रहे और बढ़ते रहे, लेकिन देश का भला तो तब होगा जब Odisha भी आगे बढ़े, छत्तीसगढ़ आगे बढ़े, बिहार आगे बढ़े, पश्चिम बंगाल आगे बढ़े, आसाम आगे बढ़े, पूर्वी उत्तर प्रदेश आगे बढ़े। पूरे हिंदुस्तान का नक्शा देखिए, पूर्वी भारत का इलाका ये भी उतना ही आगे बढ़ना चाहिए जितना कि हिंदुस्तान का पश्चिमी किनारा आगे बढ़ा है। और इसलिए भाइयों बहनों, मेरा पूरा ध्यान इस बात पर है कि भारत का पूर्वी इलाका, Odisha से लेकर के गुवाहाटी तक पूरा इलाका ये कैसे सामर्थ्यवान बने, कैसे विकास की यात्रा में भागीदार बने। इसलिए सरकार की सारी योजनाएं विकास की उस दिशा में ले जाने का हमारा प्रयास है, हमारी कोशिश है। अब तक ये परंपरा रही, दिल्ली वाले, दिल्ली में बैठने वाले ऐसे अहंकार में जीते थे कि राज्यों को वो छोटा मानते थे, नीचा मानते थे। हमने इस चरित्र को बदलने का फैसला किया है। ये परंपरा मुझे मंजूर नहीं है। केंद्र हो या राज्य हो, बराबरी के भागीदार है। कोई ऊंच नहीं है, कोई नीच नहीं है, कोई ऊपर नहीं है, कोई नीचे नहीं है, कोई देने वाला नहीं, कोई लेने वाला नहीं, दोनों मिलकर के आगे बढ़ने वाले पार्टनर हैं। उसी रूप में देश को चलाना है। और इसलिए हमने कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात कही है। भाइयों बहनों, राज्यों ने हमसे कुछ मांगा नहीं था, लेकिन हम मानते थे, क्योंकि मैं खुद अनेक वर्षों तक मुख्यमंत्री रहा हूं और देश में पहली बार लंबे अरसे तक मुख्यमंत्री रहा हुआ व्यक्ति प्रधानमंत्री बना है, और इसलिए उसको मुख्यमंत्री की तकलीफें क्या होती है, राज्य की मुसीबतें क्या होती हैं, उसकी भली भांति समझ है। मैं दिल्ली में बैठ करके भी Odisha के दर्द को भली भांति समझ सकता हूं, पहचान सकता हूं, क्योंकि मैंने राज्य में काम किया है। एक जमाना था, यहां का खनिज खदानें आपके पास, लेकिन रॉयल्टी के लिए दिल्ली के चक्कर काटने पड़ते थे। हमारी सरकार बनने के कुछ ही दिनों में हमने निर्णय कर लिया, कई वर्षों से रॉयल्टी का जो मामला अटका था उसका निपटारा कर दिया और रॉयल्टी में हमने बढ़ोतरी कर दी, क्योंकि हम मानते हैं अगर धन राज, राज्यों के पास होगा तो राज्य भी विकास के अंदर पीछे नहीं हटेंगे, और इसलिए हमने इस काम को किया। भाइयों बहनों, फाइनेंस कमीशन के द्वारा राज्यों को पैसे दिए जाते हैं। पिछले वर्ष Odisha को भारत सरकार की तरफ से फाइनेंस कमीशन ने करीब 18,000 करोड़ रुपया दिया था। भाइयों बहनों, हमने आते ही 60 साल में पहुंचते पहुंचते 18,000 करोड़ पहुंचा था। हमने एक ही पल में 18,000 करोड़ का 25,000 करोड़ कर दिया, 25,000 करोड़।
अगर राज्य आगे बढ़ेंगे तो देश आगे बढ़ेगा, राज्य मिलजुल करके प्रगति करेंगे तो देश प्रगति करेगा। इस मंत्र को लेकर के हम आगे चल रहे हैं। और मुझे विश्वास है कि जिस प्रकार से एक के बाद एक भारत सरकार ने विकास के नए आयामों को छूने का प्रयास किया है, जो राज्य प्रोग्रेसिव होगा, जो राज्य लंबे समय की योजनाओं के साथ इस धन का उपयोग करेगा, वो राज्य हिंदुस्तान में नंबर एक पहुंचने में देर नहीं होगी। ये मैं आपको विश्वास दिलाने आया। अब जिम्मेवारी राज्यों की बनती है कि वे विकास के मार्ग तय करें, इंफ्रास्ट्रक्चर पर बल लगाएं, तत्कालीन लाभ वाला कार्यक्रम नहीं, लंबे समय के लिए राज्य को ताकत देने वाला कार्यक्रम हाथ में ले। आप देखिए आने वाली पीढ़ियां सुखी हो जाएगी। और Odisha में वो ताकत पड़ी है। Odisha का इतिहास कहता है स्वर्णिम काल रहा है उड़िया का। फिर से एक बार वो स्वर्णिम काल उड़िया का आ सकता है और मैं साफ देख रहा हूं अवसर सामने आकर के खड़ा है। भाइयों बहनों, आप जानते हैं कभी Odisha के लोगों को लगता होगा कि हमारा ऐसा नसीब है कि कोयले की काली मां हमारे पर छाई हुई है, कुछ मिलता नहीं था, कोयला बोझ बन गया था। आज कोयले को हमने हीरा बना दिया, हीरा बना दिया भाई। कोयले की खदानों का ऑक्शन किया, जो कोयले को हाथ लगाने से लोग डरते थे, आज उस कोयले को हीरे में परिवर्तित करने का हमने काम किया। जब सीएजी के रिपोर्ट आई थी, उसने कहा था कि कोयले के खदानों की चोरी में देश के खजाने का एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ रुपया लूट लिया गया है। मैं पिछले अप्रैल में मैंने यहां ये भाषण में कहा था, तब मुझे कई लोग कहते थे साहब एक लाख छिहत्तर हजार नहीं होगा, थोड़ा बहुत लिया होगा लेकिन इतना नहीं लिया होगा। कुछ लोग कहते थे, लोग कहते थे, मैं भी जो ज्यादा आर्ग्यूमेंट नहीं करता था। मैंने कहा भाई मैं तो नहीं जानता, सीएजी ने कहा है। लेकिन भाइयों बहनों, सुप्रीम कोर्ट ने भ्रष्टाचार में दे दी गई 204 कोल माइंस को सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया। ये चोर लुटेरे की जो बंटवारी हुई थी, सुप्रीम कोर्ट ने लाल आंख दिखाई, 204 कोयले की खदानें रद्द हो गई।
हमने तय किया हम ट्रांसपेरेंट पद्धति से ऑक्शन करेंगे, नीलामी करेंगे, दुनिया के सामने खुलेआम नीलामी करेंगे, मीडिया के लोगों की हाजिरी में नीलामी करेंगे। और मेरे भाइयों बहनों, 204 में से अभी सिर्फ 20 की नीलामी हुई है, ज्यादा अभी बाकी है, सिर्फ 20 की। और आपको मालूम है, जिन 204 खदानों से हिंदुस्तान की तिजोरी में एक रुपया नहीं आता था, सिर्फ 20 की नीलामी से 2 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा रकम सरकार के खजाने में आया। और ये पैसे दिल्ली के खजाने में जमा नहीं करेंगे, जिन राज्यों में कोयले की खदानें हैं ये पैसा उनके खजाने में जाएंगे, Odisha के खजाने में जाएंगे, छत्तीसगढ़ के खजाने में जाएंगे, झारखंड के खजाने में जाएंगे। राज्य में ताकत आएगी। भाइयों बहनों, ईमानदारी के साथ अगर काम करे तो कितना बड़ा परिवर्तन लाया जा सकता है, ये उदाहरण आपके सामने है। ये लोग जिम्मेवार नहीं है क्या? क्या उन्होंने जवाब नहीं देना चाहिए? ये 2 लाख करोड़ रुपया 20 खदानों का आया कहां से? तो पहले पैसा गया कहां था? भाइयों बहनों, मैंने आपको वादा किया था, दिल्ली में अगर आप मुझे सेवा करने का मौका देंगे तो ऐसा कभी कुछ नहीं करूंगा ताकि मेरे देशवासियों को माथा नीचा कर करके जीने के लिए मजबूर होना पड़े। और आज मैं सीना तान करके आपके सामने हिसाब देने आया हूं। 10 महीने हो गए सरकार को, एक दाग नहीं लगा मेरे भाइयों बहनों, एक दाग नहीं लगा है। भाइयों बहनों, अभी हमने नए कानून पास किए, मिनरल्स के संबंध में कानून पास किया, और मैं नवीन बाबू का आभारी हूं कि संसद में उन्होंने हमारा समर्थन किया, तो राज्यसभा में भी वो बिल मंजूर होने में हमारी सुविधा हो गई। और हम मिलकर के मिलकर के देश हित के निर्णयों को करते चलेंगे और देश हित में हम काम करते जाएंगे। भाइयों बहनों, मैं जब पिछली बार आया था तब तो मैं प्रधानमंत्री नहीं था, लेकिन यहां के लोगों ने मेरे सामने एक मांग रखी थी। राजनीति का स्वभाव ऐसा है कि पुरानी बातें भुला देना।
जितना जल्दी हो सके भुला देना। लेकिन मेरे भाइयों बहनों, मैं राजनेता नहीं हूं, मैं तो आपका सेवादार हूं। मुझे पुरानी बातें भुलाने में इंटरेस्ट नहीं है, मैं तो खुद होकर के याद दिलाना चाहता हूं। और मैंने गत वर्ष 4 अप्रैल को इसी मैदान से मैंने जो घोषणा की थी, तब प्रधानमंत्री नहीं था, आपने प्रधानमंत्री बनाया। और आज जब मैं पहली बार आया हूं तो मैं उस वादा पूरे करते हुए आपको बताना चाहता हूं कि इस्पात जनरल हॉस्पिटल, अब इस्पात जनरल हॉस्पिटल ये medical college cum super speciality hospital के रूप में उसको विकसित करने का भारत सरकार ने निर्णय कर लिया है। भाइयों बहनों, लेकिन मैं नहीं चाहता हूं कि इस अस्पताल में आपको कभी पेशेंट बनकर के जाना पड़े। मैं आज उत्कल दिवस पर आपको शुभकामना देता हूं कि अस्पताल तो हिंदुस्तान में बढ़िया से बढ़िया बने, लेकिन बारह महीना खाली रहे, कोई बीमार न हो, किसी के परिवार में मुसीबत न हो, किसी को अस्पताल जाना न पड़े। लेकिन यहां की मेडिकल कॉलेज से होनहार नौजवान तैयार होकर के देश के स्वास्थ्य के लिए भी तैयार हो। एक बात और भी हुई थी, ब्राह्मणी नदी पर दूसरा ब्रिज बनाने की। मैं आपकी कठिनाई जानता हूं, आज मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, ब्राह्मणी नदी पर दूसरे ब्रिज का काम भी कर दिया जाएगा।
और उसके कारण Rourkela की कनेक्टिविटी कितनी बढ़ने वाली है, इसको आपको पूरा अंदाज है भाइयों बहनों। भाइयों बहनों, आज मैं दूर से ही जगन्नाथ जी को प्रणाम करते हुए उनके आशीर्वाद ले रहा हूं, लेकिन पूरा Odisha और एक प्रकार से देश और दुनिया के जगन्नाथ के भक्त नव कलेवर के लिए तैयारी कर रहे हैं। कई वर्षों के बाद नव कलेवर आता है। पूरा Odisha पूरे विश्व का स्वागत करने के लिए सज्ज हो जाता है। रेल की सुविधा चाहिए, हवाई जहाजों की सुविधा चाहिए और कोई सैनिटेशन संबंधित आवश्यकताएं हो, भारत सरकार कंधे से कंधा मिला करके Odisha के इस नव कलेवर पर्व में आपका साथ देगी। और ऊपर से इस काम को आगे बढ़ाने के लिए 50 करोड़ रुपया भारत सरकार की तरफ से भी इसमें मुहैया किया जाएगा। भाइयों बहनों, आज इस्पात के इस कारखाने का एक्सपांशन के साथ हम आगे तो बढ़ेंगे और आगे बढ़ने का संकल्प लेकर के जाएंगे, विकास की नई ऊंचाइयों पर आगे बढ़ेंगे। और मैं राज्यों को निमंत्रित करता हूं, आइए एक नए युग का ये शुभारंभ करने का अवसर है। लंबी सोच के साथ हम विकास की नींव मजबूत बनाएं, तत्कालीन फायदे से मुक्त होकर के हमारी भावी पीढ़ियों के कल्याण के लिए हम अपने रास्तों को प्रशस्त करें। मैं फिर एक बार सेल के सभी मित्रों को हृदय से अभिनंदन करता हूं। यहां के छोटे मोटे इस्पात के कारखाने के मेरे भाइयों बहनों को अनेक अनेक शुभकामनाएं देता हूं। मैं Odisha गवर्नमेंट का बहुत आभारी हूं और मैं कल्पना नहीं कर सकता हूं भाइयों, मैं नहीं मानता हूं किसी सरकार के कार्यक्रम में इतनी भीड़ कभी आती हो।
चारों तरफ मुझे लोग ही लोग नजर आ रहे हैं। आपने मुझे जो प्यार दिया है, ये प्यार एक प्रकार से विकास के प्रति आपका समर्थन की अभिव्यक्ति है। देश के नौजवानों के भविष्य को बदलने के लिए आपके संकल्प की अभिव्यक्ति है। हिंदुस्तान के किसान को, गांव को, गरीब को ताकतवर बनाने के आपके सपनों को पूरा करने का जो संकल्प है, उसका खुला समर्थन करने का आपका ये प्रयास है। मैं इसके लिए मेरे उड़िया वासियों को शत शत नमन करता हूं, उनका अभिनंदन करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद करते हुए जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ।
कोटि कोटि धन्यवाद माननीय, आपके अपनेपन से भरे हुए संबोधन के लिए। इन गौरवशाली पलों और इस पुण्य भूमि की मधुर स्मृति को चिरस्थायी रखने के लिए हम माननीय प्रधानमंत्री जी को स्मृति चिन्ह प्रदान करना चाहते हैं। मेरा आग्रह है माननीय केंद्रीय इस्पात एवं खान मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर से कि कृपया माननीय प्रधानमंत्री जी को स्मृति चिन्ह भेंट करें। बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम माननीय केंद्रीय पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार श्री धर्मेंद्र प्रधान से निवेदन करते हैं कि कृपया आभार प्रकट करें।
माननीय प्रधानमंत्री Shri Narendra Modi, Odisha राज्यपाल मान्यवर श्री जमीर, मुख्यमंत्री मान्यवर श्री पट्टनायक, केंद्र मंत्री श्री तोमर, स्थानीय जननेता मान्यवर जुएल बाबू, मंचस्थ अन्यान्य अन्यान्य समस्त नेतृमंडली, ମୋ ପାଖରେ ଭାଷା ନାହିଁ। ପବିତ୍ର ଉତ୍କଳ ଦିବସରେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମନେ ପକେଇକି Odisha ଆସିଲେ। କଥା ଦେଇଥିବାକୁ କଥା ଦେଇଥିବା ବିଷୟଗୁଡ଼ିକ ଉପରେ ବକ୍ତବ୍ୟ ଦେଇକି କଥା ରଖିଲେ। ସ୍ୱାଭିମାନୀ Odisha, ପଛୁଆ ଓଡ଼ିଶାକୁ ଆଗକୁ ନେବା ପାଇଁ, ଭାରତବର୍ଷର ଏକ ଅଗ୍ରଣୀ ରାଜ୍ୟ ଭାବେ ଗଢ଼ି ତୋଳିବା ପାଇଁ, ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ସହ ହାତ ମିଳେଇକି ଓଡ଼ିଶାକୁ ଗଢ଼ି ତୋଳିବା ପାଇଁ ଏକ ନୂଆ ଉଚ୍ଚାଇକୁ ନେଇଯିବା ପାଇଁ ସଂକଳ୍ପନା କଲେ। ଏହି ଅବସରରେ ମୁଁ ମାନନୀୟ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ପାଖରେ ଓଡ଼ିଶାବାସୀଙ୍କ ତରଫରୁ, ଓଡ଼ିଆ ଲୋକମାନଙ୍କ ତରଫରୁ, ଓଡ଼ିଆ ଜାତି ତରଫରୁ ଅଶେଷ ଅଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ ପ୍ରକଟ କରୁଛି। ମାନ୍ୟବର ରାଜ୍ୟପାଳଙ୍କୁ ଅଶେଷ ଅଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ। ବହୁମୂଲ୍ୟ ସମୟ ବ୍ୟସ୍ତ କରି ବ୍ୟୟ କରିକି ସେ ଆସିଲେ, ମାନନୀୟ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ସମୟ ଦେଲେ। ମାନନୀୟ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଓଡ଼ିଶାଙ୍କୁ ବି ଧନ୍ୟବାଦ। ଭାରତ ସରକାରଙ୍କର ଏହି ପ୍ରକଳ୍ପରେ, ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଯୋଗ ଦେଇକି ଓଡ଼ିଶାର ମାନ ମର୍ଯ୍ୟାଦାକୁ ବଢ଼ାଇଲେ। ମାନନୀୟ ତୋମରଜୀଙ୍କୁ କେତେ ବି ଧନ୍ୟବାଦ ଦେଲେ କମ୍ ହେବ। ଖୁବ୍ କମ୍ ଦିନ ଭିତରେ ମେକ୍ ଇନ୍ ଇଣ୍ଡିଆର କଳ୍ପନାକୁ Odisha ସାଙ୍ଗରେ ଯୋଡ଼ିବାରେ, ମାନନୀୟ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ଏଠିକି ଆଣିବାରେ ତାଙ୍କର ଅଶେଷ ଭୂମିକା ରହିଲା। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଜୁଏଲ ବାବୁ, ଦିଲ୍ଲୀପ ଭାଇ, ପ୍ରଫୁଲ୍ଲ ମଲ୍ଲିକ, ସ୍ଥାନୀୟ ବିଧାୟକ ତରାଇ ବାବୁ, ରାଜ୍ୟସଭା ସଦସ୍ୟ ଦିଲ୍ଲୀପ ତିର୍କୀ, ସେଲ୍ର ଅଧିକାରୀ ବନ୍ଧୁ, ସମସ୍ତ ବନ୍ଧୁମାନଙ୍କୁ ଅଶେଷ ଅଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆଜିର ପବିତ୍ର ଦିବସରେ ଏକାଠି ହେଇକି ଭାରତବର୍ଷର ବିକାଶର କ୍ରାନ୍ତିରେ ଯୋଗ ଦେଇଥିବାରୁ ଧନ୍ୟବାଦ। ବନ୍ଦେ ଉତ୍କଳ ଜନନୀ।
धन्यवाद माननीय श्री धर्मेंद्र प्रधान। माननीय प्रधानमंत्री जी का कोटि कोटि धन्यवाद आज यहाँ पधारने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद माननीय। कृपया माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रस्थान करने तक अपने ही स्थान पर रहें। आज Odisha की ये धरती जो धन्य धरती मानी जाती है, बहुत ही हर्षित है माननीय आपके शुभागमन से। हम हृदय से आभारी हैं माननीय आपके इस अपनेपन के लिए। माननीय प्रधानमंत्री जी का कोटि कोटि धन्यवाद अपना आशीर्वाद देने के लिए। सभी गणमान्य अतिथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रस्थान करने तक कृपया अपने स्थान पर ही रहें। आज एक नई शुरुआत हुई है।